नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का जानकी फैशन बुटीक में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आप सीखेंगे आपका गला यहाँ पर छोटा हो रहा है तो आप उसको किस तरह से बड़ा कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, हमारा सूट का गला बना हुआ है तो ये बहुत ज़्यादा छोटा हो रहा है। आपको पिक्चर में दिख रहा होगा, एकदम गले पे यहाँ पे चिपक के आ रहा है। तो हम इस तरह के गले को बड़ा किस तरह कर सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से मैं आज आपको इस गले को बड़ा करना बताऊंगी। आपका गला यहाँ पर बड़ा भी हो जाएगा और यहाँ पर कपड़े में कोई खराबी भी नहीं आएगी। तो वीडियो में बने रहिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर अभी पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं जिससे मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो इस तरह सूट का गला हमारा यहाँ पे बना हुआ है। अगर आपका रेडीमेड सूट का गला भी इस तरह छोटा होता है तो आप उसको भी इस तरह बड़ी आसानी से बड़ा कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे अपने नेक को खोल लेना है। तो इस तरह सबसे पहले हम यहाँ पे पीछे गले की जो तुरपाई है इसको खोल लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे पीछे गले की हल्की सी तुरपाई खोल ली है दोनों साइड से। और तुरपाई खोलने के बाद जो हमने कंधे पे सिलाई लगाई है और इंटरलॉक है, इसको हमें खोल लेना है यहाँ पर। तो देखिए इस तरह से कंधा भी यहाँ पे खोल लेना है। तो इस तरह दोनों कंधे खोलने के बाद अब यहाँ पे अंदर से इसकी सारी तुरपाई भी निकाल लेंगे और जो हमने ये गला लगाया था इसको भी हमें निकाल लेना है यहाँ से। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे गले को निकाल लिया है। इसी तरह के डिजाइन का हमें दूसरा नेक कट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर बुकरम से हमें दूसरा नेक कट कर लेना है।
तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे उसी शेप का बड़ा नेक कट कर लिया है। अब तो इसको हमें अब कपड़े पे रख के अटैच कर लेना है। तो इस तरह यहाँ पे नेक को तैयार करने के बाद अब यहाँ पे हमें देखिए दो दो पॉइंट कपड़ा छोड़ते हुए तो इस तरह से हमें दो दो पॉइंट के दूरी में इस तरह कपड़ा छोड़ना है। बाकी कपड़े को यहाँ पे हमें कट कर लेना है। तो इस तरह हमने कट कर लिया है। तो अब यहाँ पे सूट ले लेते हैं अपने। तो इस तरह हमने सूट को यहाँ पे सीधा बिछाना है। इस तरह बिछाते हुए अब इसके ऊपर हमें इस तरह नेक को सेट करके रखना है। अब यहाँ पर ध्यान रहे, बिल्कुल बीच में हमें इस तरह सेट करके रखना है। और कंधे से भी हमने यहाँ पे आधा इंच एक्स्ट्रा चौड़ाई में कटिंग किया है। जो हमारा नेक बना हुआ था, चौड़ाई में भी हमने यहाँ पे आधा इंच एक्स्ट्रा कट किया है। तो उसी हिसाब से हमें यहाँ पे गले को रखना है। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर अगर हमने अभी चौड़ाई में नहीं कट किया होता तो हमें इसको इस तरह से बिल्कुल बराबर रखना पड़ता। अब यहाँ पे मैंने आधा इंच चौड़ाई में कट किया है ताकि हमारे गले की चौड़ाई भी हल्की सी फैल जाए, इसीलिए तो इस तरह से हमें इतना एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है। और यहाँ पर हमें अच्छे से पिन लगा लेना है सेट करते हुए। पिन यहाँ पर ज़रूर लगाएं, बिना पिन लगाए हमारा गला यहाँ पे अच्छे से सेट नहीं होगा, क्योंकि हमारा यहाँ पे सूट सिला हुआ है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। तो यहाँ पर गले में भी सफाई नहीं आ पाएगी। और नीचे भी हमें एकदम नेक को बीच में सेट करके रखना है और यहाँ पर भी हमें पिन लगा लेना है। ध्यान रहे पिन हमें आगे वाले गले पे लगाना है, पीछे वाले पार्ट को छोड़ देना है।
तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे नेक को अच्छे से बीच में सेट कर लिया है। तो इस तरह अच्छे से सेट करने के बाद अब हमें यहाँ पे बुकरम के किनारे किनारे पे देखिए इस तरह बुकरम पे नहीं, बुकरम के नीचे कपड़े पे सिलाई लगाते हुए आना है। पूरे जैसे हमने गला बनाया है सेम इसी तरह से हमें यहाँ सिलाई चलाते हुए आना है। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है। तो यहाँ पर लगे हुए पिनों को हमें निकाल लेना है। तो उसके बाद हमें यहाँ पे देखिए जितना हमने गला पे कपड़ा एक्स्ट्रा छोड़ा था उतना ही हमें यहाँ पे कपड़ा रखना है। बाकी जो कपड़ा यहाँ पे बच रहा है इसकी हमें कटिंग कर लेनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा यहाँ पे कट कर लिया है। तो अब गोलाई में हमें छोटे छोटे कट लगाने हैं। तो इस तरह कट लगाने के बाद अब हमने अपने नेक को इस तरह से अंदर की तरफ पलट लेना है। तो देखिए इस तरह पलट के मैंने इसके ऊपर कच्ची सिलाई लगा ली है। बाद में यहाँ पे हम तुरपन कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमारा गला यहाँ पे बड़ा हो चुका है। तो अब यहाँ पे हमें अपने कंधे ज्वाइन कर लेने हैं। हमने आगे का गला आधा इंच इस तरह चौड़ाई में एक्स्ट्रा कट किया था, तो पीछे का हमारा यहाँ पे कपड़ा बढ़ के आ रहा है। तो यहाँ पर पीछे का पाइपिंग भी हम निकाल के इतनी चौड़ाई में इसको लगा के तैयार कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इतनी सी पट्टी को खोल लिया। खोल के हमने यहाँ पे देखिए थोड़ा सा हमें कंधे की तरफ ही कपड़े को कम करना है। तो यही मैंने इतने में ही कपड़े को बढ़ा रखा है। तो यहाँ पे देखिए आधा इंची कपड़ा जो एक्स्ट्रा आया है इसकी हमें कटिंग कर लेनी है और फिर से इसके ऊपर सिलाई लगा के यहाँ पे नेक को तैयार कर लेना है। तो देखिए इस तरह से मैंने पट्टी के ऊपर सिलाई लगा ली है। तो अब यहाँ पे हम कंधा ज्वाइन कर लेंगे। तो देखिए बिल्कुल बराबर से आ रहा है। अब हमें पट्टी को आगे की तरफ पलट के जैसे हमने ज्वाइन किया था पहले वैसे ही हमें यहाँ पे ज्वाइन कर लेना है।
तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है और यहाँ सिलाई से ही हमें सिलाई को मिलाते हुए बाहर निकालना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने दोनों कंधे भी इस तरह आपस में जॉइन कर लिए हैं। तो यहाँ पर हमारा नेक बड़ा हो चुका है। तो इसी तरह आपका अगर नेक बड़ा हो जाता है और आप उसको छोटा करना चाहते हैं तो उसके वीडियो भी मैंने अपने चैनल पर डाली हुई है। आप लोगों ने उसमें बहुत ज़्यादा प्यार और सपोर्ट दिया है। तो इसी तरह आप मेरे चैनल को प्यार और सपोर्ट देते रहिए। तो मैं इसी तरह अच्छे से अच्छी वीडियो लाते रहूँगी। तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं। तो वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू, धन्यवाद।